Hello friends, this is Bharti by profession art and craft teacher. Let's start the work. आज मैंने एक एक्सपेरिमेंट किया है। मैंने लीफ, फ्रेश लीफ मुझे मिला था तो मैंने उसी के ऊपर डायरेक्ट पेंटिंग की है। मैंने लीफ के ऊपर जो है कृष्णा जी बनाए हैं और कृष्णा जी बनाने के लिए पेंसिल तो यूज़ कर नहीं सकते थे, तो डायरेक्ट ब्रश का ही यूज़ किया है और ब्रश यूज़ करके डायरेक्ट ही अपना पेंट वगैरह करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आप भी मेरे साथ स्टार्ट करिए। तो कृष्णा जी के बॉडी बनाने के लिए जो उनका स्किन कलर होता है वो काला कहा जाता है, तो काला रंग के जो है ब्लू से इंडिकेट करते हैं। तो कृष्णा जी के लिए मैंने यहाँ पे ब्लू पेंट जो है बना लिया, लाइट ब्लू शेड बनाया है और अब मैं इससे ब्रश से डायरेक्ट ही जो है पेंट कर रही हूँ। तो यहाँ पे पहले मैंने बॉडी बनाई है, तो बॉडी के लिए मैंने लाइट ब्लू कलर यूज़ किया है। और अब मैं इनकी धोती बनाऊंगी। धोती बनाने के लिए मैंने डीप येलो कलर यूज़ किया है और कलर आप अपनी अकॉर्डिंगली चेंज कर सकते हो। जो लीफ है वो थोड़ी ना काफ़ी इसका सरफेस जो है ऑयली टाइप है, चिकना चिकना है, तो उसके ऊपर कलर ना एक सिंगल कोट में चढ़ नहीं रहे थे, तो डबल डबल कोट मुझे करना पड़ा है। अब जैसे मैंने यहाँ पे पिंक कलर किया तो वो नज़र ही नहीं आ रहा था और मैं यहाँ पे बना रही थी लोटस, तो मेरे को मुझे यहाँ पे फिर याद आया, दिमाग में आया क्यों ना वाइट कलर डायरेक्ट साथ में यूज़ किया जाए, साथ में शेडिंग करते हुए ही चलते हैं, क्योंकि अदरवाइज़ तो लीव्स जो हैं ठीक बनी नहीं रही हैं और मुझे भी नज़र नहीं आ रहा तो कैमरा में तो क्या नज़र आएगा। तो बस यहाँ पे अपना जो लोटस है मैंने शेडिंग के साथ में बनाना स्टार्ट कर दिया और आप भी जो है कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। यहाँ पर तो मैंने छोटा सा रेफरेंस अपना अकॉर्डिंगली लिया है, क्योंकि एक रेफरेंस पिक होना साथ में बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम यहाँ पे डायरेक्ट ब्रश से बना रहे हैं और पेंसिल यूज़ करना नहीं है, इरेजर यूज़ करना नहीं है, तो गलती का कोई ऑप्शन है ही नहीं। तो हमें अपनी आर्टिकल में जो पेंटिंग बना रहे हैं उसमें कोई गलती नहीं करनी है। तो यहाँ पर मैंने ये लोटस ही बना लिया है, तो ये हमारा बेसिक पार्ट जो है हमारा बन गया है। अब इसका डिटेलिंग वर्क जो है ना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम हेयर बना रहे हैं और हेयर के लिए मैं आउटलाइन ब्लैक से कर रही हूँ, लेकिन फिल्म में जो करूँगी ब्राउन कलर से करूँगी। बस तो अब ऐसे ही करके जो है बनाते जाइए। मैंने यहाँ पे ना ब्रश भी बहुत पतला वाला यूज़ किया है, जीरो नंबर का यूज़ किया है और एक नंबर का, ज़्यादा मोटा बड़ा ब्रश मैंने नहीं रखा। हेयर्स को ब्राउन कलर करने के बाद अब मैं आउटलाइन की तरफ चल रही हूँ। तो मैंने धोती को आउटलाइन जो है ऑरेंज कलर से किया है और अब बॉडी के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ blue colour, dark blue colour. तो बस इसकी आउटलाइन करते जाना है, क्योंकि फिनिशिंग तो ज़रूर ही चाहिए, तभी हमें बॉडी पार्ट्स वगैरह जो है क्लियर नज़र आएंगे। तो मैं इसी ब्लू कलर से ना इनके हैंड्स वगैरह बना लूँगी और जो दोनों हैंड्स ही बनाने हैं तो बस डायरेक्ट ब्रश से जो है इनके हाथ बना लेंगे आउटलाइन करके ना, फिर ताकि क्लियर हो जाए कि यहाँ पर हमारा ये बॉडी पार्ट है।
तो अब हम फेस की तरफ चलते हैं, फेस की डिटेलिंग कर लेते हैं। तो मैंने आईज़ बना लिए, नोज़ बना लिए हैं और ये जो नीचे पैर था उसको भी मैंने आउटलाइन कलर कर लिया है। अब फाइनल जो डार्क लाइन है ना, वो ब्लैक कलर से ही दी है ताकि हमारा बॉडी और अच्छे से नज़र आए। और सेम मैंने धोती पर भी ना मैं ब्लैक कलर की आउटलाइन ज़रूर करूँगी। और यहाँ पे लोटस वगैरह सबकी डिटेलिंग करना बहुत ज़रूरी है। तो बस यहाँ पे टचअप कर लेते हैं और अपना आगे बढ़ते हैं। तो ये अब मैं लोटस को भी आउटलाइन कर रही हूँ, ज़्यादा डार्क नहीं रख रही हूँ, मगर कहीं कहीं जो है उसमें लाइन डाल रही हूँ। और ये अब आईज़ बना लेते हैं, नोज़ बना लेते हैं। माउथ के लिए भी मैंने रेड कलर यूज़ किया है, तो ज़्यादा बड़ा तो बनाना नहीं है, बिल्कुल छोटा सा डॉट ही लगाया है। और अब फ्लूट बना लेते हैं, बांसुरी बना लेते हैं। तो बांसुरी के लिए मैंने ब्राउन कलर यूज़ किया है और ब्राउन कलर के ऊपर मैं ब्लैक और वाइट से टचअप डालूंगी ताकि हमारी जो बांसुरी है वो अलग से नज़र आ सके। तो साथ में पूरा जो डिटेलिंग वर्क है कंप्लीट करते जाना है और आउटलाइन वगैरह करते जाना है। तो अब मेन चीज़ रह गई है मोर का पंख, जिसके बिना कृष्णा जी बिल्कुल अधूरे हैं। तो यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर डाला तो वो नज़र नहीं आ रहा था, तो अब मैंने यहाँ पे थोड़ा सा वाइट कलर डालकर उसको शेड किया और अब बाकी डिटेलिंग मैं इसके ऊपर करूँगी। लेकिन अब मुझे इसका ड्राई होने का वेट करना होगा क्योंकि इसके ऊपर कलर वर्क कर ही नहीं रही थे। फेदर पर वर्क तो अब हम तब करेंगे जब ये ड्राई हो जाएगा, और वैसे भी डबल कोटिंग किए बिना तो कलर होगा ही नहीं, तो इसके लिए भी वेट करना ही पड़ेगा। तब तक मैंने सोचा वाइट बैकग्राउंड जो है पीछे मैं डाल देती हूँ, शेड डाल देती हूँ, क्योंकि लीफ ज़्यादा डार्क होने की वजह से ना कृष्णा जी की उतनी ग्रेस आ नहीं रही थी। बस अब ये ड्राई हो गया है और अब मैं फेदर की डिटेलिंग कर रही हूँ। तो मैंने नीचे येलो कलर किया और ऊपर मैं ग्रीन कलर से फेदर्स की जो लाइंस होती हैं वो बना रही हूँ। और यहाँ पे मैंने फ्लूट को भी कंप्लीट कर लिया है और बीच में फेदर्स को भी हाईलाइट कर लिया है, हेयर्स को भी हाईलाइट कर लिया है। तो बस जहाँ जहाँ अब आप आपको डिटेल पूरा करना है वहाँ कंप्लीट करते जाइए। और कृष्णा जी का तिलक मेन तो तिलक है, तो यहाँ पर भी मैंने जो है वाइट डॉट डालकर और, और रेड कलर का साथ में तिलक दिया है। और ये अब हमारा फेदर मैं कंप्लीट कर रही हूँ। ये फ्लूट भी हमारी कंप्लीट हो गई। अब जो है ना कृष्णा जी की थोड़ी ज्वेलरी बनानी है, तो उसके लिए मैंने डायरेक्ट गोल्डन पेंट यूज़ किया। गोल्डन पेंट के साथ मैं उनकी डिटेल वर्क पूरा कर रही हूँ, तो जिससे ये थोड़ा सा ग्लोसी लुक देने लगे और अब कृष्णा जी हमारे जो है बहुत अच्छे भी लग रहे हैं। लीफ के ऊपर पेंटिंग करना इतना आसान नहीं था क्योंकि कलर जो है अप्लाई करने के लिए बार बार ड्राई करना बहुत ज़रूरी हो रहा था और डबल कोटिंग बहुत ज़रूरी है। अब अपनी पेंटिंग को ना प्रोटेक्ट करने के लिए मैंने पेपर का एक फ्रेम रेडी कर रही हूँ, जैसे कि आप इसमें देख पा रहे हैं वीडियो में। तो मैंने लाइट शेड पहले बैकग्राउंड में कलर किया है मॉव कलर को, और बॉर्डर पर भी इसी को मैंने अप्लाई किया है। तो ब्रश से ही मैंने बॉर्डर बना लिया और अब अपने लीफ को ना इसके ऊपर लगा देंगे। लीफ के ऊपर अच्छे से फेविकॉल लगाकर ड्राई करना बहुत ज़रूरी है और उसके बाद डबल कोटिंग हमें करनी है वार्निश की। वार्निश लगाना बहुत ज़रूरी है।
वार्निश करने के बाद ना हमारा जो पेंटिंग है वो बिल्कुल सेफ़ हो जाएगा। अगर आपको मेरा काम पसंद आया तो please like, share and subscribe my channel. Thank you.